भारत माता की भारत माता की बिकानेर वो जगह है जिसका नाम देश में कहीं भी सुने मुँँ में पानी आ जाता है और फिर मुझे तो यहां की धर्ती पर सावन के महने में आने का सवभागे मिला है इंद्रदेव का आशिरवाद हम पर बना हुआ है और अभी अमारे सीपी जोसी जी बता रहे थे कि स्यारो, खाटू भलो, उनारो अजवेर, मारवान दितरो भलो, सावन भी कानेर यहां के रजगुलों की मिठास, यहां के नमकीन और भुजिया का स्वाद, पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है मेरे लिए शहर इसलिए भी खास है, क्योंकि विकानेर को छोटी कासी के रूप में भी जाना जाता है यहां कासी की ही तरह गव्रव शाली अतीद भी है और अध्यात्म भी है यह पावन धरा मा करणी की धर्ती है सांख्यदर्शन के प्रणेता बगवान कपील की तपो भूमी है यह रुनीचा धाम रामदेवडा के बाबा रामदेव जी सिद्ध समाथ के गुरु जसनाद जी और वीत तेजाजी के भक्तों की धर्ती है यह परियावन सवरक्षन के प्रणेता गुरु जंबेश्वर की तपस्तली रही है यह तेरा पंच धर्मसंग के आचारिय आचारिय तुलसी की कर्म भूमी रही है और यहाँ मुनरा सर्बाला जी का असिरवात तो प्रत्यक्षय ही मिलता है इन सभी देवों और संतों को मैं स्रद्धा पुर्वग नमन करता हूँ आप सब इतनी बड़ी संख्या में यहाँ आए और अभी जैसे बताया चार चार पांच पांच घंटे से कड़ी धूप में आप आशिरवात देने के लिए मोजूद हुए मैं जितना आपका अभार व्यक्त करू उसके लिए मेरे पास शब्द कम पड़ रहे मैं फिर एक बार रदय से आपका अभार व्यक्त करता हूँ दन्यवाद करता हूँ साथ यह उत्सा बताता है दो उपर देख रहा हूँ वहां तक लोग ही लोग है यह उत्सा बताता है कि राजस्थान में मौसम का पारा ही नहीं चड़ाए बल्कि कॉंग्रेस सरकार के खिलाप जनता का पारा भी चड़ चुका है और जब जनता का पारा चड़ता है तो सत्ता की गर्मी उतरते और सत्ता बदलते भी बक्त नहीं लगता साथियों अभी कुछ ही देर पहले मुझे राजस्थान के विकास के लिए 24,000 करोड रुपिय की विकास परियोजनाओं के लोकारपान सिलान न्यास का आउसर मिला अमरिसर जामलगर एक्ष्प्रसवे को राजस्थान में पढ़ने वाला 500 किलोमेटर से लंबा सेक्षन अब शुरू हो गया है इसके पहले दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रसवे के दिल्ली दोसा लालसोट सेक्षन का भी शुभारंब हुआ था राजस्थान की कनेक्टविटी के लिए जितना काम भाजपा सरकार ने किया है उतना पहले कभी नहीं हुआ है पिछले नव वर्षों में केंदर सरकार जितनी भी योजनाय लाई है हमारी कोशिस यही रही है उनका जादा से जादा लाब राजस्थान को मिले हमने देश भर के गरीबों के लिए चार करोर पक्के मकान बनाए इसमें से करीब बीस लाख घर राजस्थान के मेरे गरीब भाईयों बहनों को मिलाए है बीस लाख घर हमने देश भर में करीब पचास करोर गरीबों के बैंक खाते खोने इस वज़े से राजस्थान के तीन करोर गरीबों को पहली बार बैंक की सुभीदा मिली कोरोना के मुश्चिल समय में यही बैंक खाते गरीबों की सबसे बड़ी ताकात बने भाई और बहनों विकास पूरी तब से जनता तक तब पहुँच पाता है जब देश और प्रदेश की दोनों सरकारे साथ मिलकर इमांदारी से काम करे पिछले चार वर्षों में राजस्तान में हालाथ इसके बिलकुल उलट रहे हैं हम दिल्ली से योधनाये यहां राजस्तान में भेटते हैं लेकिन यहां जैपूर में कॉंग्रेस का पंजा उस पर जप्ता मार देता है कॉंग्रेस को राजस्तान के लोगों की परिशानी से आपकी दिक्कतों से कोई लेना देना नहीं है अब आप देखिए घर घर पीने का साफ पानी पहुचाने की भाजपा सरकार की योधना से भी अब कॉंग्रेस सरकार को परिशानी है जिस राजस्तान को जल जीवन मिशन में सबसे टॉप होना चाहिया था वो सबसे दीमा करने वाले राज्यों की लिष्ट में शामिल है आज़ देखिए एक सो तीस से जादा जिले ऐसे है जहां शत्र प्रतिशत गरों में नल से जल पहुचा है इन में से पूरे डेश को एक सो तीस जिले और इस में से राजस्तान का एक भी जिला नहीं है अब आप मुझे बताइए क्या राजस्तान के लोगों ने कोई गुना किया है क्या किस बात की सजा दे रहे हो क्या राजस्तान के लोगों ने कोई गल्ती की है क्या क्या आपको नल से जल मिलना चाहिए क्या नहीं मिलना चाहिए आपके घरों में पानी आना चाहिए क्या नहीं आना चाहिए देश के एक सो तीस जिलों में हो रहा है साथ योग गलती राजस्तान के लोगों की नहीं, गलती यहां की कॉंग्रेस सरकार की है कॉंग्रेस सरकार ने चार सालों में राजस्तान का बहुत नुकसान किया है और ये बात कॉंग्रेस के नेता भी अच्छी तरह जानते हैं राजस्तान में कॉंग्रेस की हार इतनी सुनिश्चित है कि यहां की सरकार अभी से बाई बाई बोड में आ गई है मुझे पता चला है कि कुछ मंत्री विदायतों अभी से अपने सरकारी बंगले खाली करके अपने खुद के घरों में सिप्ट होने लगे हैं अपनी हार पर इतना भरोसा सिर्फ कॉंग्रेस के नेता ही कर सकते हैं साथियों पुरानी कहावत है कि दिया बुजने से पहले जोर से लप लपाता है अपनी हार के डर से कॉंग्रेस भी ऐसा ही कर रही है इसके लिए वो राजस्तान के लोगों को गुम्रा करने पर उतर आई है लेकिन भाईव बेहनों आपको याद रखना है कॉंग्रेस का एक ही मतलब है कॉंग्रेस मतलब सात्यों अपका प्यार सराँखों पर आप आगे आने की कोशित मत कीजिए आपका प्यार मेरे सराँखों पर सात्यों सात्यों कॉंग्रेस का मतलब है लूट की दुकान जूट का बाजार जो ये इन दिनों बड़े-बड़े वाइदे किये जा रहे है उसमें लूट के इरादे और जूट के पिटारे के सिवा और कुछ नहीं है साथियों कॉंग्रेस की जूट और छलावे की राजलिति का शिकार सबसे ज़्यादा राजस्तान का किसान हुआ है आप मुझे बताईए पिछले चुनाव में कॉंग्रेस ने किसानों का कर्द माप करने का बादा किया था कॉंग्रेस ने वादा किया था इनके नेता ने दस दिन के भीतर भीतर कर्द मापी की कसम खाई थी क्या किसानों का कर्द माप हुआ दस दिन दस महिने और अब चार साल कर्द माप हुआ क्या किसानों को कुछ मिला क्या यहां के किसान इतनी बड़ी मात्रा में बाजरा उत्पादन करते हैं हमने मोत्रे अनाजों को स्री अन्न के तौर प्रप्रमोड किया दुनिया में पोचाने का बिड़ा उठाया है बाजरा पडोस के हरियाना में 2350 रुपिये प्रतिक विंटल भी का 2350 रुपिया प्रतिक विंटल और ज्यादा दूर नहीं हरियाना में और यहां राजस्तान में वही बाजरा किसान 1300 रुपिये में बेचने को मजबूर हो गया हमने राजस्तान के किसानों के लिए नर्दा का पानी पहुँचाया इन्होंने इसे रोकने में भी कोई कोई कसम नहीं चोड़ी किसानों से यही नफरत कॉंग्रेस की फित्रत है यही इनकी हकीकत है साथियों विकास के लिए यह जरूरी होता है कि सरकार इमानदार भी हो और सरकार स्थीर भी हो आज दुनिया में हिंदुस्तान का सम्मान बढ़ा है क्योंकि देश में आज एक स्थीर सरकार है आपने स्थीर सरकार बना करके मुझे काम करने का मोका दिया है जिन जिन प्रदेशों ने लगातार स्थीर सरकारों को चुना है डबल इंजिन सरकारों को चुना है वहाँ प्रदेश भी तेजी से विकास कर रहे है देकिन राजस्तान में जब से कॉंग्रेस सरकार आई है इन्होंने क्या किया चार साल से पूरी कॉंग्रेस पार्टी और सरकार बस आपस में लड़ रही है हर कोई एक दूसरे की टांखी चरह आए अपने अपने गुट को मजबूत बनाने के लिए खुले आम सोधेबाजी हो रही है एक खेमे के विधायकों को ट्रांसपर पोस्टिंग और लूट की खुली चुट मिली हुई है ताकि वो दूसरे गुट में भाग न जाए ये लड़ाई केवल खेमों तक ही नहीं है सारे मंत्री भी आपस में लड़ रहे हैं कि इस विभाग में लूट का काम मुझे मिले वो मुझे लूट ने दिया जाए इस विभाग का काम उस विभाग को क्यों दिया गया इस मंत्री कमिशन उस मंत्री के पाथ कैसे चला गया पूरी राजस्तान सरकार इसी खींचतान में लगी पड़ी है और इस पर पूरी खींचतान के बीच राजस्तान के मुख्यमंत्री अपने बेटे का भविश्य बताने में जुटे हुए है उन्हें राजस्तान के बेटे बेटियों की कोई चिंता नहीं है इस बज़े से भी कई मंत्री विधायक उनसे खार खाये हुए है आप मुझे बताईए साथियों क्या ऐसे लोग राजस्तान का भला कर सकते हैं राजस्तान के युवकों का भला कर सकते हैं राजस्तान के गाउं का भला कर सकते हैं राजस्तान के किसानों का भला कर सकते हैं इन लोगों से राजस्तान के विकास की कोई उमिद नहीं की जा सकती है भाईयों इन लोगों को मैं आज बोट तूंक कह देना चाहता हूँ अब ये प्रस्टा चार की नुरा कुस्ति बहुत हुई अब लोग तंत्र के खाने में जनता जनार्दन फैसला करेगी अब राजस्तान को स्थीर सरकार चाहिए अब राजस्तान को डबल नीन की सरकार चाहिए अब राजस्तान को परिवारबाद नहीं अब राजस्तान को विकास बाद चाहिए साथियों, राजस्तान में जब से कॉंग्रेस आई है, इसने एक और पहचान बनाई है, ब्रस्टाचार, अपराद और तुष्टिक गरान हालत यह है, कि जब प्रस्टाचार की रैंकिंग होती है, तो राजस्तान उसमें नंबर बन आता है, नंबर एक आता है, जो राजस्तान अपनी शांती और सवहार्थ के लिए जाना जाता था, वहाँ आज आए दिन सांप्रदाईक तनाव की गटनाए हो रही है, पूरी कॉंग्रेट सरकार तुष्टी करण में लगी हुई है, यहाँ सिस्टेम इतना बेखौप हो गया है, कि पेपर लिग की एक अलग इंडेस्ट्री खुल गई है, अब तक सत्रा बड़ी परिक्षाओं के पेपर लिग हो चुके हैं, यानि यहाँ युवाओं के भविश्च से खुले आम खिलवार हो रहा है, साथियों हर जगा स्कूल, कॉलेजों को राजनीति से बाहर रखा जाता है, ताकि बच्चों का भविश्च खराब न हो, लेकिन राजस्तान में कॉंग्रेस की लूट ने सिख्चन सवस्तानों को भी नहीं बक्सा, यहाँ के सिख्चक मुख्यमंत्री के सामने आकर कह रहे हैं, कि तबादले के लिए खुली घूश चल रही है, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही, भाई और बहनों, महिलाओं के खिलाब अपराद के मामले में, बलातकार के मामले में, राजस्तान सब से आगे हैं, हालात यह हैं, कि यहाँ रख्षक ही बख्षक बन रहे हैं, और दुर्बागे कि बलातका और हत्या के आरोपियों को बचाने में, पूरी सरकाट जुटी हुई नजर आती हैं, अपने वोट मेंक की राजरिती के लिए, हमारी बेटियों पर गलत नजर डालने वालों को कॉंग्रेस समुरक्षन दे रही हैं, राजर्स्तान के लोग कॉंग्रेस के इन पाकुपों को अब जादा बरदास्त नहीं करेंगे, ये महिलाओं के सम्मान की, उनकी आनबान की धर्ती है, ये राजर्स्तान की धर्ती है, ये मापन्ना धाई की धर्ती है, ये वो धर्ती है, जहां हाडा राणी ने अपने पती को युद्ध में बेजने के साथी अपना बलिदान दे दिया था, आत्म सम्मान और धर्म की रक्षा राजस्तान की रगों में है, इस पर कीचर उचालने की हिम्मत करने वाली कॉंग्रेस को राजस्तान कभी माप नहीं करेगा, साथियों कॉंग्रेस एक ऐसी पार्टी है, जो अगर सत्तामा रहती है, तो खा खा कर देश को खोखला करती है, और जब यह सत्ता से बाहर जाते हैं, तो देश को गाली दे दे कर बद्दाम करने लगते हैं, इनको भारत की प्रगती से इतनी तकलीब है, कि इनके नेता विदेश में जाजा करके भारत को गाली देते हैं, आपको याद होगा जब जब देश की सेना ने शौर ये दिखाया है तब तर इनों ने सेना को भी नीचा दिखाने के लिए क्या कुछ नहीं बोला सेना कहती है हमने पाकिस्तान में आतिंक्यों के अड़े तबाह किये सर्जिकल स्ट्राइक की तो कॉंग्रेस कहती है कि सबुत दिखाओ हमारी वाई उसेना पाकिस्तान में एर- श्ट्राइक करती है तो ये कहते हैं कि कुछ हुआ इनहीं कॉंगरेस को सेना और सैट्रकों से हमेशा दिख्कत रही है इसलिए वीरों की धर्ति राजस्तान जहांकर इतने उवाज सेना में जाते हैं उनसे कॉंग्रेस चीडी रहती है, हमारी सेना के जवान कितने वर्षों से बन रैंग बन पेंशन की मांग कर रहे थे, वर्षों तक कॉंग्रेस की सरकारों ने उसकी उपेक्षा की, यही नहीं सेना के काम में भी यह लोग जूट और दोखे बाजी से बाद नहीं आए, बन रैंग बन पेंशन के लिए हजारों करोड रुपे की जरुरत थी, लेकिन कॉंग्रेस सरकार कागज पर केवल पांचों करोड रुपे दिखा कर, ओहार ओपिक को दोखा दे रही थी, हमारी सरकार ने बन रैंक बन पेंशन लागू किया, पूरव सैनिकों को इसके तहट करीब 65,000 करोड रुपे मिले हैं, राजस्तान के भी हमारे करीब सवा लाख पूरव सैनिकों को इसका लाम बिला है, इससे पता चलता है कि भाजपा और कॉंग्रेस की सोच में क्या फर्क है, भाजपा और कॉंग्रेस की नियत में क्या फर्क है, कॉंग्रेस अपनी सियासत के लिए देश के नुक्सान और अप्मान से कभी भी नहीं चुकती, भाजपा के लोग देश के लिए पद प्रतिश्टा सब कोच बलिदान करने से भी नहीं चुकते, साथियों, हमारा विकानेर देश का सिमावर्ती जिला है, संकट के समय ये जिला सब तो पहले देश की रक्षा के लिए खड़ा होता है, लेकिन कॉंग्रेस सरकार ने इस जिले की भी उतनी ही उपेख्षा किये हैं, कॉंग्रेस ने 10 अकों तक सिमावर्ती जिलाकों को जान बुचकर विकात से बन्चित रखा, आज हम बॉर्डर पर हाइटेक सब के बना रहे हैं, सीमा वाताई